Good morning students. बेटा कल हमने बात की थी अबाउट सिंपल माइक्रोस्कोप, और इस सिंपल माइक्रोस्कोप में बच्चों हमने मैग्नीफाइंग पावर के बारे में बात की थी हमने कि जो मैग्नीफाइंग पावर होगी बेटा वो क्या होगी, इसको हमने कल फाइंड आउट किया था, जिसमें बच्चों हमने स्टडी किया था विजुअल एंगल के बारे में। That is visual angle जो है वो हमारा क्या होता है, इसके बारे में हमने बात की थी, और इसी के बेसिस पे हमने मैग्नीफाइंग पावर को डिफाइन किया था बेटा। और मैग्नीफाइंग पावर जो रेशो आया था हमारा वो बीटा और अल्फा के रेस्पेक्ट में रेशो आया था। बीटा हमने किसको नाम दिया था और अल्फा हमने किसको नाम दिया था, तो आई I think आपको याद होगा। बीटा इमेज के रेस्पेक्ट में एंगल था बेटा, और अल्फा जो है वो ऑब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में एंगल था। That is angle formed by the image by aided eye, and alpha is the angle subtended या angle formed, angle formed by the object by unaided eye. इस तरह से डिफाइन किया था हमने। या फिर हमने एल डी डी वी के रेस्पेक्ट में least distance of distinct vision के रेस्पेक्ट में इनको डिफाइन किया था, और वहाँ से दो तीन रिजल्ट्स बच्चों हमें मिले थे अलग अलग कंडीशंस के रेस्पेक्ट में मैग्नीफाइंग पावर के, जिसमें एक हमारा रिजल्ट आया था बेटा लाइक we by you, एक हमारा आया था बच्चों that is D by U, और एक हमारा रिजल्ट आया था बच्चों वन प्लस में डी बाय एफ। और ये थर्ड हमने रिजल्ट के बारे में बात की थी कि फ़िलहाल इस रिजल्ट को हम न्यूमेरिकल्स में यूज़ करते हैं, लेकिन इसके अलावा हमने इसके रेस्पेक्ट में भी बात की थी बेटा कि मैग्नीफाइंग पावर जो है बच्चों वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसके है बेटा, डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट। और इसका जो प्रिंसिपल था बेटा वो क्या था, प्रिंसिपल था कि जब भी कभी ऑब्जेक्ट को हम लोकेट करते हैं, कहाँ लोकेट करते हैं, within focus. Within focus means this is the optical centre and this is the focus. यदि हम ऑब्जेक्ट को यहाँ कहीं लेते हैं तो उस केस में जिस तरफ ऑब्जेक्ट है सेम उसी तरफ बच्चों हमें उसकी वर्चुअल और एनलार्ज इमेज मिलती है इस तरह से। तो ये हमारे पास आई थी बेटा इसकी ऑब्जेक्ट से ए बी और ए डैश बी डैश जो बेटा वो इसकी कहलाती है वर्चुअल और एनलार्ज इमेज। तो ये हमारे पास कंडीशन आई थी और ये सपोज हम यहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो ये था हमारे पास सिंपल माइक्रोस्कोप के रेस्पेक्ट में। फिर से whenever the object is located within the focus then a virtual and enlarged image will be formed on the same side as the object. अब यदि आपसे कहा जाए कि हमारे पास जो लेंस है बेटा, दैट इज कन्वर्जिंग लेंस, उसकी फोकल लेंथ है सपोज करें 10 सेंटीमीटर, कोई दूसरा लेंस है वो भी कन्वर्जिंग है लेकिन उसकी फोकल लेंथ है 20 सेंटीमीटर, कोई तीसरा लेंस है उसकी फोकल लेंथ है सपोज 30 सेंटीमीटर। तो आपसे कहा जाए इन तीनों लेंसेज में से कौन सा लेंस आप प्रेफर करोगे for making a simple microscope. तो बेटा हमें पता है कि ऑब्जेक्ट जो है वो फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में लोकेट किया हुआ है। इस सिचुएशन के अंदर क्या होगा, इस सिचुएशन के अंदर यदि एफ की वैल्यू हमारे पास 10 है तो ऑब्जेक्ट 0 और 10 के बीच में होगा। इस सिचुएशन में एफ की वैल्यू 20 है तो ऑब्जेक्ट 0 20 के बीच में होगा, जबकि इस सिचुएशन में एफ की वैल्यू 30 है तो ऑब्जेक्ट 0 और 30 के बीच में होगा। तो इन तीनों सिचुएशन में यू जो है बेटा वो सबसे कम इसमें आएगा, उससे ज़्यादा इसमें आएगा और उससे ज़्यादा इसमें आएगा। और इस रिलेशन से हम कह सकते हैं एम जो है वो इन्वर्सली है यू के, जितना यू कम होगा उसकी मैग्नीफाइंग पावर उतनी ही ज़्यादा होगी। तो फर्स्ट जो लेंस है इसकी मैग्नीफाइंग पावर ज़्यादा होगी as compare to other two lenses. इस तरह से हमने बात कर ली थी। और अब इस कैटेगरी में बच्चों हमारा नेक्स्ट जो आर्टिकल आता है that is known as compound microscope. इसको हमने नाम दिया किसका, that is compound microscope. ये हमारा कहलाता है compound microscope. तो बच्चों compound microscope हमने किसको नाम दिया, तो आंसर हमारे पास है the compound microscope is an optical instrument used for observing the highly magnified images of very very small objects. फिर से बोल रहा हूं मैं, the compound microscope is an optical instrument used for observing highly magnified. इसमें हमने मैग्नीफाइड वर्ड यूज किया था, इसमें हम यूज कर रहे हैं highly magnified images of very very small objects. और इसको बेटा इन्वेंट किया था गैलीलियो ने इन 1610। गैलीलियो, तो इसको इन्वेंट किया था बच्चों गैलीलियो ने 1610 के अंदर। देखें जरा इसका जो कंस्ट्रक्शन पार्ट और वर्किंग पार्ट जो हमारे पास वो क्या कहता है। तो बच्चों जैसा कि मैंने कल बताया आपको ऑनलाइन क्लास में कि COMPOUND MICROSCOPE के अंदर बच्चों हमारे पास दो लेंसेज होते हैं बेटा, जिसमें एक को हमने नाम दिया है किसका, objective lens. First one is objective lens है and the second one is, बोलो सेकंड वन हमारे पास क्या कहलाता है, that is eye lens. तो यहाँ पर दो लेंसेज हैं जिसमें एक को बेटा हम नाम देते हैं किसका, ऑब्जेक्टिव लेंस का, और एक को हम नाम देते हैं आई लेंस का। So we can say the compound microscope <clears throat> consist of two converging lenses. One is objective lens जिसमें वेरी स्मॉल फोकल लेंथ होती है और उसकी शॉर्ट अपर्चर होती है, and the second one is eye lens of moderate focal length and large aperture. The two lens are held coaxially at the free end of a tube at a suitable fixed distance from each other. किस तरह से? कुछ इस तरह से इसका डायग्राम बनता है हमारा। ये बच्चों हमारे पास है that is objective lens. इस ऑब्जेक्टिव के लिए बेटा हम एफ ओ, यू ओ और वी ओ सिंबल यूज करते हैं focal length, object distance, image distance के लिए। और आई लेंस के लिए बच्चों हम F E, U E as well as V E जो है इसको यूज करते हैं न्यूमेरिकल्स में, जो हमें थोड़ा इजी रह जाता है हमारे लिए सोल्व करना। तो ये बच्चों ऑब्जेक्टिव लेंस है, this is known as objective lens, this is known as objective lens. इसमें बच्चों ये हमने मान लिया सी वन जो इसका ऑप्टिकल सेंटर है। तो इसका प्रिंसिपल हमसे क्या कहता है, थर्ड पॉइंट इज प्रिंसिपल। तो इसका प्रिंसिपल हमसे कहता है क्या, whenever the object is placed at a distance of F and two F of the objective lens, या बियॉन्ड एफ भी कह सकते हैं हम। जब कभी ऑब्जेक्ट को हम लोकेट करते हैं बेटा at a distance of F and two F, F और टू एफ के बीच में कह दें, बियॉन्ड एफ बोल दें हम, तो उस केस में ये लेंस उस ऑब्जेक्ट की रियल और इन्वर्टेड इमेज जो है वो बनाएगा दूसरी तरफ। Then a real and inverted image be formed on the other side of the lens, first condition. अब बच्चों इसकी जो इमेज आई, इसकी जो इमेज आई बेटा वो अगले लेंस के लिए, इसकी इमेज जो बच्चों वो यदि अगले लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करे, ध्यान से सुनना मेरी बात को, यदि इसकी जो इमेज है वो अगले लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करे और वो ऑब्जेक्ट दूसरे लेंस के फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आ जाए। अब आप ये सोचें कि यदि पहले की इमेज, इसकी इमेज दूसरे लेंस के ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में आ जाती है, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में आ जाती है, तो उस सिचुएशन में दूसरे की वजह से जो इमेज बनेगी वो कहाँ बनेगी? जिस तरफ ऑब्जेक्ट है उधर ही उसकी वर्चुअल और एनलार्ज इमेज बनेगी। सेम यही कॉन्सेप्ट एज इट इज आ जाएगा। फिर मैं रिपीट करता हूँ, whenever object is placed beyond F of the objective lens, then real and inverted image will be formed on the other side of this lens. If this image acts as an object for the eye lens and placed within the focus of the eye lens, यदि इसकी इमेज बेटा दूसरे वाले लेंस के विद इन द फोकस आ जाती है तो उस सिचुएशन में दूसरा लेंस उसकी वर्चुअल और एनलार्ज इमेज बनाएगा, जिस तरफ ऑब्जेक्ट है सेम उसी तरफ। ये हमें कहलाता है हमारा इसका दैट इज प्रिंसिपल। यहाँ से तो डायग्राम देखे जरा कैसे, तो हमने मान लिया ये कहीं ऑब्जेक्ट है, दिस इज से ए बी स्मॉल ऑब्जेक्ट है, और हमारे पास जो डिस्टेंस होगा यहाँ से यहाँ तक का बेटा, इसको हमने सपोज यू बोल दिया या यू नोट बोल सकते हैं इसको आप, जी हमारे पास आ गया। और अब यहाँ से लाइट चली तो बच्चों एक लाइट चली कुछ ऐसे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, और एक लाइट चली कुछ ऐसे इस तरह से, तो ये कहीं जाके इस तरह से आके इस पॉइंट पे मिल जाएगी यहाँ। तो ये हमारे पास कहलाएगी बेटा क्या, दैट इज रियल और इन्वर्टेड, जिसको बच्चों ए डैश और बी डैश का मैंने नाम डाल दिया, this is A dash B dash. और जो डिस्टेंस होगा बेटा यहाँ से लेकर यहाँ तक का, इसको आप वी नोट बोल सकते हैं, ये यू नोट है फिलहाल, इस तरह से इसको हम बोल सकते हैं वी नोट यू नोट हो गया, ठीक है। और ये यहाँ कहीं इसका फोकस है। अब बच्चों दूसरे की जो, अ, पहले से जो इमेज मिली ए डैश बी डैश, ये जो सेकंड लेंस है, कौन सा लेंस, आई लेंस, ये हमने सेकंड लेंस लिया आई लेंस, आई लेंस जो हम यहाँ ले लेते हैं कहीं इस तरह से ले लेते हैं, this is the eye lens, इसको हम बोलेंगे C two, C two is the optical centre, eye lens, eye lens कहलाएगा, and this is the C two, it's optical centre. और कंडीशन के अकॉर्डिंग यदि पहले की इमेज दूसरे के ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में आ जाए तो बेटा यहाँ कहीं से हम मान लेते हैं F E. What is the meaning of F E? इस आई लेंस का focus. What is the meaning of F O? ये, ये हमारे पास एफ ओ होगा, दिस वन, ये जो है इसको हम एफ ओ बोलेंगे बेटा, लेकिन एफ ई जो है वो आई लेंस के लिए कहलाएगा फोकस। अब यदि मैं इस पेज को ऐसे टर्न कर देता हूं सपोज, अब ध्यान से देखें जरा, ये ऑप्टिकल सेंटर दूसरे लेंस का, ये इसका फोकस है, और इन दोनों के बीच में ऑब्जेक्ट आ गया, यही कंडीशन बन गई ये वाली।
कौन सी? सिंपल माइक्रोस्कोप वाली कंडीशन बन गई। अब बच्चों जिस तरफ ऑब्जेक्ट है उधर ही हमें उसकी वर्चुअल और एनलार्ज इमेज मिलती है। तो इसका मतलब अब इस सिचुएशन में क्या होगा? तो आंसर है इस सिचुएशन में इसको ऑब्जेक्ट मान के अब हमने माना कि एक लाइट चली कुछ ऐसे इस तरफ, फर्स्ट लाइट, और सेकंड लाइट हमने मान ली चली कुछ ऐसे, ये इधर चली जाएगी इस तरह से, और दोनों को या और लाइट, लाइट लेना चाहो और ले सकते हो आप। अब दोनों को पीछे बढ़ाते हैं यदि हम एक स्केल की हेल्प से, तो ये दोनों दोनों बेटा क्या होंगी, दोनों के दोनों कहीं पीछे आके अपीयर टू मीट होंगी, कुछ इस तरह से अपीयर टू मीट होंगी। और जब अपीयर टू मीट है बच्चों तो इमेज कैसी है? वर्चुअल। तो इसका मतलब इसने रियल इमेज दी, वो इमेज अगले के लिए ऑब्जेक्ट आ गया और भी हमें एनलार्ज इमेज मिल गई है। यहाँ पर सपोज यदि साइज ये था तो यहाँ पर साइज और बड़ा आ गया, उससे भी बड़ा आ गया, ये हम बोल सकते हैं। तो ये हमारे पास आ गए बच्चों क्या, इसको आप बोल सकते हैं ए डबल डैश और इस पॉइंट को आप बोल सकते हैं बी डबल डैश। ये A double dash B double dash हमारे पास फाइनल इमेज जो है बेटा वो फॉर्म्ड हो चुकी है। ये इसका हमारा मीनिंग होगा। अब अगेन प्रिंसिपल हो गया, कंस्ट्रक्शन हो गया, अब हमें फाइंड आउट करनी है क्या, तो आंसर है इसकी मैग्नीफाइंग पावर फाइंड आउट करनी है। तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा है that is magnifying power. Magnifying power जिसको अगेन हमने स्मॉल एम से डिनोट किया बेटा। अब मैग्नीफाइंग पावर हमारे पास जो है ये हमने डिफाइन किया है, किस तरह से डिफाइन किया बताएं जरा, सोचें, वीडियो को पॉज करें और पॉज करने के बाद खुद सोचें कि मैग्नीफाइंग पावर हम डिफाइन कैसे करते हैं। तो आंसर है magnifying power of a compound microscope is defined as the ratio of angle, किसका angle, subtended at the eye by the final image to the angle subtended at the eye by the object when both, ध्यान सुनना, when both final image and object situated at L D D V from the eye. When final image and object both situated at L D D V, ये सपोज आई हो गई इस तरह से। अब L D D V, L D D V का मतलब ये इमेज तो एल डी डी वी पे है, तो ऑब्जेक्ट भी हमें यहीं ट्रीट करके मैग्नीफाइंग पावर निकालनी है। ध्यान से, पॉइंट टू बी नोटेड। तो अब यहाँ से ये हमने थोड़ा इसको ऊपर बढ़ाया इस तरह से, और इसको हमने ऐसे आगे मिला दिया, और इसको हमने ज्वाइन कर दिया इस सी टू के साथ। थोड़ा ध्यान से बनाएंगे आप लोग, अ, स्केल लेके, और इसको ज्वाइन कर देंगे आप ऐसे इस सी टू के साथ, ध्यान से इस तरह से। और इस पॉइंट को मैंने नाम दे दिया अपनी तरफ से, के मान लेता हूँ सपोज मैं इसको के मान लें, कुछ और मानना है देख लो, के मान लो।
के मान लो कुछ ही ये हमने। तो अब आप ध्यान से देखें डायग्राम के अंदर, इमेज है ये बेटा, इस एंगल को बच्चों मैंने बीटा नाम दे दिया, ऑब्जेक्ट है ये, इस एंगल को ध्यान से देखें मैंने अल्फा नाम दे दिया। मैं एक बार यहाँ बना देता हूँ डायग्राम, थोड़ा सा समझना आपके लिए आसान हो जाए। ये है बेटा डायग्राम में A double dash B double dash, और डायग्राम के अंदर बच्चों ध्यान से देखेंगे ये हमारे पास जो है बेटा बीटा है, this is beta, और इसको हमने आगे बढ़ाया, इसको मैंने पॉइंट के बोल दिया है और इसको हमने ज्वाइन कर दिया बच्चों इसके साथ ऐसे, और इसको हमने मान नाम दिया किसका, that is alpha का नाम दिया है। तो अब हमें एम जो फाइंड आउट करना है, जो कि हमारा रेशियो होता है beta by alpha, beta image के रेस्पेक्ट में, अल्फा ऑब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में। और अब एंगल यदि स्मॉल है so we can write tan beta as well as tan alpha. और अब आप जरा फटाफट से टेन बीटा की वैल्यू बता दें यहाँ से क्या आएगी, और ये हमारा पॉइंट है that is C two point है। तो आंसर है perpendicular upon base, A double dash B double dash upon में B double dash C two, ये आ जाएगा बच्चों A double dash B double dash upon में B double dash C two over tan alpha B double dash K over B double dash C two, ये आ जाएगा B double dash K over B double dash C two, ये हमारे पास आ गया। और दोनों को बच्चों जैसे ही हम क्या करते हैं डिवाइड कर देते हैं, तो बेटा A double dash B double dash इसमें है और B double dash C two और बी ये कट जाएंगे। देखो ध्यान से, ये दोनों आपस में कट गए, क्या आ गया, ये आ गया बेटा हमारे पास A double dash B double dash upon में, ध्यान से देखें अपॉन में बी डबल डैश के आ गया। अब बच्चों बी डबल डैश के जो आया आपको ध्यान से देखें ये डिस्टेंस ये वाला, ये ए बी के क्या है बेटा पैरेलल है, ध्यान से देखें ये ए बी के पैरेलल है। So we can say B double dash K is parallel to A B. तो बेटा हम इस एम को लिख सकते हैं A double dash B double dash upon में ए बी, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ये आ गया हमारे पास। नाउ अब हमने क्या किया बेटा, अब हमने क्या किया बच्चों ध्यान से देखें, ये हमारे पास रिलेशन आ गई है। अब बेटा इस मैग्नीफाइंग पावर जो हमारी आई है इसको हम ए डैश बी डैश से डिवाइड कर दें और ए डैश बी डैश से मल्टीप्लाई कर दें। हम चाह रहे हैं कि जो मैग्नीफाइंग पावर है उसमें इन दोनों के बिहाफ पे कुछ ऐसा रिजल्ट आ जाए हमारे पास। तो हमने क्या किया, हमने लिखा dividing and multiplying Dividing and multiplying by A dash B dash. तो बच्चों हमें मिलता है m equal to A double dash B double dash upon में ए बी, और इसको बेटा हमने ए डैश बी डैश से डिवाइड कर दिया और ए डैश बी डैश से मल्टीप्लाई कर दिया। और बच्चों इस एक ए डैश बी डैश को लिख दिया इसके साथ और दूसरे ए डैश बी डैश को लिख दिया बेटा हमने इसके साथ। ध्यान से देखेंगे तो ये बन गया क्या, ये बन गया बेटा A dash B dash upon में ए बी। ये दोनों साथ साथ लिख दिया हमने। अब ये दोनों साथ साथ लिख दो, इन टू में A double dash B double dash upon में ए डैश बी डैश। अब जरा देखें डायग्राम में A dash B dash by A B, A dash B dash है ये, डायग्राम में देखें ये ए डैश बी डैश है इमेज, और ए बी क्या है ऑब्जेक्ट इस लेंस के लिए, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए। और A double dash B double dash ये है बेटा upon A dash B dash. जब ये इमेज है तो ये ऑब्जेक्ट है, मतलब ये कि जब A dash B dash image है तो उसके लिए ए बी ऑब्जेक्ट है, जब A double dash B double dash image है तो उसके लिए A dash B dash object है, वो इसके रेस्पेक्ट में है ये, और ए डैश बी डैश और ए बी इसके रेस्पेक्ट में है। So we can directly write M equal to M O into M E. ये हमारा आ गया final result. M O this is the magnifying power for the objective lens, M E this is the magnifying power for the eye lens. ये आई लेंस के लिए है बेटा और ये ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए है। अब इसकी जो वैल्यू है बच्चों उस वैल्यू को आप पुट कर सकते हैं। कौन सी वैल्यू? तो आंसर है कि जो हमारे पास ये वैल्यू है A dash B dash by A B, height of image to the height of object, ये एक्चुअल में बराबर किसकी होती है? ये एक्चुअल में बराबर होती है distance of image to the distance of object. इसको ऐसे लिख सकता हूं मैं, इन टू एम ई। ये हमने फाइंड आउट कर ही रखा है पहले से। कौन सा, इसकी वैल्यू क्या होगी बेटा? This one जो हमने कल फाइंड आउट किया था वो यही है हमारे पास। तो इसकी जगह हम क्या लिख देंगे बच्चों? इसकी जगह लिख देंगे बेटा वन प्लस में डी अपॉन में एफ ई, वन प्लस में डी अपॉन एफ ई। तो बेटा ये हमारा आ जाएगा फाइनल रिजल्ट। किसका फाइनल रिजल्ट? तो answer that is magnifying power का हमारे पास जो है ये फाइनल रिजल्ट जो है वो कहलाएगा यहाँ से। और यहाँ से हम कह सकते हैं क्या कि जो हमारे पास नेगेटिव साइन है इसका मतलब क्या है? The image seen in microscope is always inverted. कि जो इमेज होगी वो हमारे पास क्या होगी? That is inverted होगी। तो ये हमारे पास आ गया मैग्नीफाइंग पावर के रेस्पेक्ट में। अब इसके अंदर यदि आपसे कहा जाए क्या, यदि आपसे इसमें कहा जाए बेटा कि जो ऑब्जेक्ट ए बी है बेटा वो फोकस के नज़दीक है, ऑब्जेक्ट ए बी जो है वो फोकस के नज़दीक है, तो इसका मतलब यदि हम इस यू ओ को नियरली इक्वल टू रखते हैं किसके, एफ नोट के, और जो we note है बच्चों, we note कौन सा डिस्टेंस है, we note, V naught distance है यहाँ से लेकर यहाँ तक का। This we note जिसको हमने नाम दिया था किसका, सी वन बी डैश का नाम दिया था। मतलब आप लिख सकते हैं अलग से डायग्राम में क्या कि जो हमारा you note है, you note कहाँ से कहाँ तक का डिस्टेंस है बेटा, इस बी से लेकर सी वन का, सी वन से लेकर बी का जो डिस्टेंस है ये बच्चों you note है, and which is nearly equal to किसके, सी वन एफ नोट, जिसको मैं एफ नोट लिख सकता हूँ। फर्स्ट कंडीशन ये है। सेकंड जो हमारा we note है बेटा, जिसको हमने सी वन बी डैश का नाम दिया है, जो कि we note है, which is nearly equal to C one C two. और सी वन सी टू को बेटा हम लिखते हैं कैपिटल एल, ध्यान रहे, and this capital L is known as length of tube. Length of tube जो हमारा COMPOUND MICROSCOPE है, वो जो ट्यूब है उसकी लेंथ कितनी होती है, जिस भी न्यूमेरिकल में इस एल का जिक्र होगा वहाँ पर आपको यही फॉर्मूला यूज करना है, लेंथ ऑफ ट्यूब। तो उस सिचुएशन में जो मैग्नीफाइंग पावर होगी इसको लिखेंगे बच्चों एल अपॉन में minus F naught inside one plus में डी बाय एफ ई। तो इस मैग्नीफाइंग पावर का हमारा ये फॉर्मूला भी आता है बच्चों। ये फॉर्मूला हो गया, एक ये फॉर्मूला हो गया। इसके अलावा हमने कल बात की थी क्या कि जब इमेज हमारे पास इन्फिनिटी पे फॉर्म्ड होती है बच्चों, तो उस सिचुएशन में हमने one plus D by F E को लिखा था क्या, डी बाय एफ। जब हमने इन्फिनिटी वाला केस जो बेटा वो डिस्कस किया था, उस सिचुएशन में हमने कल बात की थी कि one plus D by F E को डी बाय एफ लिखते हैं। तो अब इसमें भी हम बोल सकते हैं if the final image in a microscope were at infinity, इसको बोलते हैं बच्चों नॉर्मल सेटिंग। इस वर्ड को आपको याद रखना है, इसको बोलते हैं नॉर्मल सेटिंग। ये हमें एनटीएससी की जो बुकलेट है उसमें गिवन होता है कि नॉर्मल सेटिंग के दौरान बताएँ मैग्नीफाइंग पावर क्या होती है COMPOUND MICROSCOPE की। तो जब भी आपको कहा जाए if the final image in a microscope were at infinity then we can write, तो उस सिचुएशन में हम लिखते हैं M equal to L upon में एफ नोट इंटू में D by F E. This relation is equal to D by F E, ये आ जाएगा हमारा मैग्नीफाइंग पावर। और माइनस का मतलब तो केवल इन्वर्टेड वर्ड जो हम यूज कर रहे हैं उसके लिए बताएँगे हम। तो ये हमारे पास आ जाता है that is COMPOUND MICROSCOPE। तो इजी है बच्चों, क्या है इसके अंदर, बस मेन आपको डायग्राम थोड़ा सा याद रखना है। और डायग्राम याद रखने के लिए ये पता होना चाहिए कि पहले लेंस के लिए जो ऑब्जेक्ट है वो बियॉन्ड एफ है, तो उसकी रियल और इन्वर्टेड इमेज राइट साइड में मिलेगी। If this image acts as an object for the eye lens and placed within the focus, then a virtual and enlarged image will be formed on the same side as the object. अच्छा, यदि मैं आपसे ये कहता कि ये जो इमेज आई पहले की ये दूसरे के फोकस पे आ गई, तो यदि पहले की इमेज बेटा दूसरे के फोकस पे आ जाए, मतलब इस ऑब्जेक्ट को यहाँ ना लेके हम यहाँ रख दें, तो इमेज कहाँ बनेगी फिर? इन्फिनिटी बनेगी। तो उस सिचुएशन में हम वर्ड क्या बोलेंगे? इन्फिनिटी पे इमेज बोलेंगे। और जो मैंने अभी जो रिजल्ट लिखा था आपको, कौन सा रिजल्ट? ये वाला रिजल्ट, ये तभी एप्लीकेबल है जो अभी हमने वर्ड यूज किया है नॉर्मल सेटिंग के लिए। Thank you.